हाई गाईज स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एस्योलोजी में मैं हूँ विशाल और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक .net do follow backlink जी हाँ एक ऐसी वेबसाइट की बारे में मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ जिस पे जो .net की बैक लिंक है वो मिलने वाला है ठीक है इसकी जो अथोर्टी है गाईज वो 84 के अराउंड है ठीक है तो आप सोच सकते हैं कि कितनी हाई अथोर्टी इस वेबसाइट की है ठीक है यह जो वेबसाइट है यह जर्मनी की वेबसाइट है आप देख सकते हैं Germany's largest question and answer platform ठीक है बह बहुत ही powerful backlinks होते हैं जो आपकी वेबसाइट के लिए ranking के लिए बहुत ही ज्यादा helpful होते हैं साथ ही साथ आपके जो articles है आपके जो pages है उनको rank कराने में Google के first page पे rank कराने में आपकी बहुत ही ज्यादा help करते हैं ताकि आपको एक अच्छा खासा एक massive traffic Google से मिल सके और आप एक अच्छी earning उसके थो कर सकें तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस channel को subscribe करें ताकि जो next videos है वो timely आप तक पहुंसती रहें ठीक है साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंदा है तो आप इसको like और share भी कर सकते हैं तो शुरू करते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है आपको अपना browser open करना है अपने browser में जाना है उसके बाद आपको browser में type करना है g-u-t-e-f-r-a-g-e.net ठीक है ये जो website है इसका link में अपनी इस video की description में भी mention कर दूँगा ताकि आपको find करने में कोई problem ना हो ठीक है एक बार मैं यहाँ पे spell भी कर देता हूं www.g- q-t-e-f-r-a-g-e.net goodfrage.net ठीक है ये website है इसके बाद आप इसको enter करेंगे अपने browser में ठीक है इस तरह का interface आपको show हो जाएगा अब मैं अभी आपको बता चुका हूं कि यह जो website है जर्मनी की website है guys ठीक है सबसे पहले इसकी domain authority page authority और इसका spam score हम check कर लेते हैं दाकि आपको backlink बनाने में कोई भी confusion ना हो कि आपको आगे कोई भी confusion हो मैं नहीं चाहता कि आपको कोई भी इस video से कोई related कोई भी query रहे ठीक है तो सबसे पहले इसकी authority हम check कर लेते हैं मैं most bar में जाता हूं और इसकी most authority check कर लेता हूं ठीक है तो मैंने यह आपे इसका most bar open कर लिया है guys एक सेके यह open हो जाता है भी मैं इसको भी check कर लेता हूं इसकी authority मैं इसको refresh करता हूं मैं ठीक है तो इसमें जो authority है वो यहाँ पे show नहीं हो पार रही है इसका most bar काम नहीं कर रहा है अभी देखिए इसकी जो domain authority है guys वो 84 है 84 जो domain authority है बहुत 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 ही अच्छी authority है 84 जो 30 प्लस जो authority होती है guys वो बहुत अच्छी होती है बट यह जो authority है वो 84 है ठीक है जो की आपके लिए एक तरह से आपकी website के लिए एक boost का का काम करेगी ठीक है साथ ही साथ इस website के जो page authority है वो 61 है ठीक है इस spam इसको बिलकुल ना के बराबर है 1% है जो की बिलकुल आप समझ सकते हैं कि कोई इस website पे आपको backlink बनाने में कोई भी issue नहीं होना चाहिए ठीक है अब मैं इसकी similar way पे सारी चीज़े चेक कर लेता हूँ कितना इस website का traffic है ठीक है 1 month का इसका जो previous जो April 2020 का जो overview मैं चेक कर लेता हूँ ठीक है इस website का तो यह जो website है यह funded हुई थी यह जो बनी थी website 2006 में बनी थी यानि कि 14 साल इसको हो चुके है 14 साल पुरानी website है 14 years old website है ठीक है इसके बाद जो इसका headquarter है वो Munich में है जर्मनी जर्मनी की website है ठीक है इसके बा Global rank guys कितनी अच्छी है इसकी जो वर्ड में जो rank है वो है 1000 1430 और जो जर्मनी खाली जर्मनी में जो rank है 65 है तो बहुत ही अच्छी बहुत ही प्यारी website है ठीक है साथ ही साथ पिछले महीने का जो traffic था वो 41.34 million इसका traffic था आप देख सकते है millions में इसका traffic है साथ ही साथ इस पे ज website है इस पे जर्मनी, Australia, Switzerland, Italy और United States का traffic आता है मिली ठीक है जर्मनी का आता है 82% 83% के लंब सम उसके बाद Australia का है 8% के around Switzerland का है 6% के around Italy का है ठीक है और उसके बाद United States का है जो top 5 countries है वो मैंने यहां पे आपको शो कर दी है इसके बाद जो traffic source है जो 88% जो overall जो traffic है इसका लगबग लगबग वो organic search के थो ही आता है आप देख सकते हैं यह search के थो ही इसमें 88.34% इसका जो traffic है वो organic search के थो आता है ठीक है बाकी का जो traffic है वो direct है रीफरल्स के थो social ठीक है इनके थो है इसके बाद मैं बात करूं देखिए या पे search के त्रो 88.349 ने दिखाया हुआ है अब मैं बात करूँ सोशल से भी कुछ ट्राफिक आता है इनका YouTube से Facebook से WhatsApp से Pinterest से और Reddit से ठीक है बट जो overall जो ट्राफिक आता है वो इसका organic search के त्रो ही आता है गाईस ठीक है बहुत ही अच्छी website है इसकी जो ranking rank है बहुत अच्छी है इसके बाद हम Alexa rank भी इसकी check कर लेते हैं ठीक है मैं आप पर इसकी website पर गया और Alexa rank इसकी मैंने check कर लेता हूँ मैं देखिए अभी open नहीं हो रही है Alexa का page काम नहीं कर रहा है तो मैं search कर लेता हूँ Alexa ठीक है मैंने यहां पर Alexa dot com मैंने यह Alexa चली नहीं रही है ठीक है अभी बंद है तो यह आप ने अभी तक यहां पर इतना देख लिया है कि यह website कितनी अच्छी है domain authorities की 84 है ठीक है और जो Germany में जो इसका जो rank है वो 65 है जो की बहुत अच्छी है ठीक है जो main traffic है इसका 88 से भी ज्यादा जो traffic है 88% से ज्यादा वो organic search के थ्रो आता है तो अगर आपको यहां से एक backlink मिल जाता है तो यहां से आपको बहुत ही अच्छा link juice आपकी website के लिए आपको मिलेगा साथ ही साथ आपकी जो domain authority है और जो page authority है उसको भी improve करने में आपकी जो do follow backlink है काफी मदद करेगा क्यूंकि आप जानते हैं कि do follow backlink एक बहुत ही vital role play करते हैं ठीक है अगर आपका आपकी website का एक backlink जो है किसी बहुत ही high authority website पे होगा और वो do follow backlink है तो इसका मतलब है कि google अगर इस website पे trust कर रहा है ठीक है यह जो जर्मनी की जो website है इस पे इसका trust level 84% है इसका जो domain authority है तो आपकी website के लिए भी वो good ranking factor माना जाएगा अब बात करते हैं कि आपको किस तरह से इस पे अपना backlink बनाना है ठीक है तो आप यहां से चलते हैं सबसे पहले मैं बता दूँ कि यह जर्मनी की language है ठीक है यहां पर जो display हो रही है तो सबसे पहले यहां पर right click करेंगे हम ठीक है right click करने के बाद इसको translate to English कर लेंगे ठीक है यहां पर English में convert हो गई है अब क्या करेंगे यहां पर हम जाएंगे profile में और create now free ठीक है तो यहां पर हम sign up करेंगे नया account बनाएंगे इसके लिए हमें क्या करना है इसके लिए हमें अपनी email id यहां पर फिल करनी है ठीक है मैं यहां पर अपनी email id फिल कर लेता हूँ SEO Optimizeology ठीक है मैंने यहां पर अपनी email id फिल कर दी इसके बाद जो है इसके बाद मैंने यहां पर अपना यूजर नेम में को डालना है जैसे मैं डाल देता हूँ SEO Logi ही डाल देता हूँ SEO Logi ठीक है इसके बाद मैंने यहां पर अपना password मैंने यहां पर फिल कर दिया ग्याईज ठीक है अब इसके बाद मैंने इसकी जो time and condition है वह यहां से मैंने accept पर click कर दिया और मैंने यहां पर sign up पर यहां पर जाकर click कर दिया ठीक है यहाँ पर बोल रहा है यह confirm your registration, we have sent you an email to the following email address, ठीक है, अब मैं अपनी Gmail ID पर जाता हूँ, Gmail account पर जाता हूँ, ठीक है, Gmail account पर मैं जाता हूँ और चेक करता हूँ कि यहाँ पर कोई confirmation mail इस website की तरफ से तो नहीं आया है, ठीक है, इन्होंने यहाँ पर दिखा रहा है कि इन्होंन information, तो मैं यहाँ पर जाके confirmation email पर जाओंगा और यहाँ से इसको confirm करूँगा, ठीक है, यहाँ से open हो रही है website, यह Gmail, और देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर मेरा एक message आया है, ठीक है, यह मैंने open किया, और यहाँ इन्होंने, यहाँ पर इस पर मैंने click करके, मैंने यहाँ से इ ठीक है, यहाँ पर देखिए, मेरा login हो गया है, ठीक है, अब यह जो मैं previous tabs है, मैं यहाँ से इनको close कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि ज्यादा tabs ना open हूँ, आपको clearly समझ आता रहे सब चीज, तो इसके लिए, यहाँ पर यह मेरा login हो गया है, अब यह बोल रहा है, welcome to good question, अभी हम अपनी profile को complete कर लेते हैं, उसके बाद हम सारी चीज़ें आगे करेंगे, ठीक है, तो अभी हम को क्या करना है, अभी हम अपनी profile पे click करेंगे, और यहाँ पे settings पे जाने के बाद, यहाँ पे यह अभी जो language है, यह दूसरी दिखा रहा है, यहाँ पे हम, okay, मैं यहाँ पे द open कर ली है, ठीक है, ताकि मैं इसका link दे सकूँ यहाँ पे, और यहाँ पे यह इस तरह का interface आपको show हो गया, ठीक है, अब मुझे क्या करना है, मुझे अपना जो मेरी DP है, profile picture है, वो upload पे click करना है, ठीक है, और upload करनी है, ठीक, मैं यहाँ पे गया, यहाँ से मैं अपनी कोई इसको पे फोटो उठा लेता हूँ, ठीक है, यहाँ से मैंने इसको to save कर दिया, ठीक है, अब यहाँ से यह से यह से वो जाएगी, अब इसके बाद, देखें, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे फोटो इन्होंने यहाँ पे show कर दिया है, इसके बाद मैं अपना कोई भी profile cover ल लगानी है, ठीक है, वो यहाँ से मैं select कर लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं गया, यहाँ पे मैं image में गया, और यहाँ पे मैं कोई भी image यहाँ से pick कर ली, ठीक है, यहाँ से मैंने जैसे कि यही image मैंने उठा ली, और इसको मैंने save कर लिया, ठीक है, save image, मैंने यह image save कर ली इसके बाद मैं वापस विबसाइट पे गया और यहां से मैंने इस पे cover page को मैंने इसी image को मैंने यहां पे लगा देना है ठीक है तो मैंने यहां से यह select किया और यहां पे मैंने to save कर दिया ठीक है आप देखते हैं कि यह किस तरह से लग रही है इसके बाद मैं इसको यहाँ पर finished करते ता हूँ देखिए इस तरह की यह मेरी profile यहाँ पर show हो रही है ठीक है यहाँ पर आप मेंको क्या करना है देखे यहाँ पर इनों ने यहाँ पर level 1 भी दिखा रहा है कि देखे मैं दिखा देता हूँ ओपर फोड़ा ड्रेक करके, देखे, 20 points up to level 2, ठीक है, अब इसके बाद मेरे को आगे की profile complete करनी है, यहाँ पर मैं गया, edit profile, ठीक है, edit profile के बाद यह सारे options इसमें आ रहे हैं, ठीक है, तो सबसे पहले मैं अपनी city यहाँ पर mention करूँगा, मैंने यहाँ पर अपनी city mention कर दी, noida, इसके बाद मैंने country यहाँ पर डाल दी, इंडिया, इसके बाद मेरा जो job है, वो digital marketing का है, तो मैंने यहाँ पर डाल दिया, digital marketer ठीक है, यहाँ पर मैंने digital marketer डाल दिया है, और यहाँ पर देखे, यहाँ पर my website का option आ रहा है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, आप अपनी website में अपना root URL यहां पर enter कर देंगे ठीक है इसके बाद यह date of birth के लिए बोल रहा है date of birth जैसे की मेरे को यहां पर select करना है मेरा 10 September मेरी जो date of birth है 10 September ठीक है 90 90 है मैं चेक कर लेता हूं ठीक है यहां पर मैंने इसको select कर लिया इसके बाद यह बोल रहा है gender ठीक है gender मैंने यहां पर mail डाल दिया इसके बाद मैं आगे जाओंगा यहां पर बोल रहा है about me ठीक है तो यहां पर आप कुछ भी आपने बारे में दे सकते हैं ठीक है details जैसे की hi एक सेकेंड मैं भी दुबारा से बता देता हूं ठीक है इसमें आपने लिख दिया hi my name is vishal and i am a digital marketer and a part-time blogger ठीक है इसके बाद मैंने इसको यहां पर save पर click कर दिया है ठीक है अब यहां पर सब कुछ save हो गया है ठीक है finish कर देता हूं मैं इसको यहां पर इसके बाद मैं वापस से यहां पर जाता हूं और यहां पर इसको view करता हूं अपनी profile पर कि किस तरह से यह show हो रही है ठीक है एक सेकेंड, देख लेता हूं मैं एक मिट, ठीक है, यहाँ पर मैरी सारी चीज़े दिखा रहा है, जो मैंने यहाँ पर फिल करी हैं, मैं इसको रिफ्रेश करता हूं, ठीक है, और इंग्लिस में इसको कनवर्ट कर लेता हूं, ठीक है, मैंने इसको इंग्लिस में कनवर्ट कर देखिए यहां पर About Me में मेरी वेबसारप दिखा रहा है मेरी Date of Birthday सिखा रहा है मेरा Gender सिखा रहा है, मेरा Job Role सिखा रहा है और मेरी City और Country यहां पर शो कर रहा है तो यह मेरी यहाँ पर जो प्रोफाइल है वो complete हो जाती है ठीक है उसके बाद क्या करना है आपको देखें अब आपको चेक करना है कि यह do follow backlink है जो मैंने अपनी website का drop किया है या no follow backlink है ठीक है तो मैं इस पर जाके right click करके inspect पर click करके check कर लेता हूं कि यह do follow backlink है no follow backlink है ठीक ह तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कहीं पर भी no follow आपको mention नहीं दिख रहा है ठीक है कहीं पर भी आपको no follow नहीं दिख रहा है गाईस यह do follow backlink है ठीक है dot net website पर जो backlink आप बनाते हैं उनका काफी positive impact पड़ता है आपकी website पर तो आप इस तरह से जाके अपनी website के लिए यहाँ पर do follow backlink ले सकते हैं ठीक है साथ ही साथ मैंने अपने YouTube चैनल पर काफी सारी वीडियो यहाँ पर मैंने बनाई है जहां पर आपको एक से एक backlink आपको मिल जाएगा ठीक है मेरी previous वीडियो में और आपकी जो website है rank करने में काफी जो वीडियो है काफी काफी अच्छी हो सकती ह है क्योंकि मैंने आपको जितनी भी details है वो best देने की कोशिश किये गाइस ठीक है तो आपको यह वीडियो कैसी लगी आप हमें comment section में बता सकते हैं साथ ही साथ आपकी कोई query हो तो comment section में जाके मेरे से पूश भी सकते हैं साथ ही आप मेरे चैनल को please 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 guys subscribe करें और इस वीडियो को like और subscribe और share कर सकते हैं तो इस वीडियो में guys इतना ही फिर मिलूंगा एक नए concept के नए topic के साथ तब तक के लिए इजाज़त दीजिए तहन्यवाद